नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का टील्टी टूर गाइड में दोस्तों आज की स्वीडों में हम बात करने वाले हैं उज्जैन के महाकाल भसमार्थी के बारे में कि अगर आप महाकाल उज्जैन की भसमार्थी को देखना चाहते तो आप कैसे भसमार्थी देख सकते और क्या क्या नियम है भसमारती देखने के लिए कैसे आपको टिकेट बुकिंग करना है यह पूरी कमपीट जानकारी आज में आप सभी किस वीडियो में दूंगी और अगर आप महाकाल उजयन जाना चाहते तो आप महाकाल उजयन कैसे जा सकते कहां पर घुमेंगे कहां रु अमिल होने के लिए साड़ी पहनना जरूरी होता है और वहीं पुर्शों के लिए धोती पहनना जरूरी होता है इसके साथ ही जब यहां पर आरती शुरू होती तो महिलाओ को गुंगट करना आनेवारे होता है तो दोस्तों अब बात करते हैं महाकाल भसमारती देखने का सम जाना होता है और अगर आप बस मारती एकदम पास से देखना चाहते हैं तो इसके लिए आप सभी को टिकट बुकिंग के साथ-साथ-थाइस्व रुपय का वी आइपी पास लेना होता है तो दोस्तों बात करते हैं कि बस मारती में शामिल होने के लिए ओल्लाइन टिकट बु से लेकर के रात के नौ बज़े तक होती है और दोस्ते मैं आप सभी को एक और जानकारी देदू कि अगर आप ऑल्लाइन भस मारती की टिकट बुकिंग करना चाहते तो आपको सुबह आट बिजे से लेकर के दोपैर के बारा बिजे के अंदर ही टिकट बुकिंग कर लेना ह जैसे कि आधार कार्ट पैन कार्ट ड्राइविंग लैसेंस पासपोर्ड इत्यादी और दोस्तों अगर आपके साथ 12 साल से कम उम्रे के बच्चे के लिए किसी भी तरह की ऑनलाइन या ओफ लाइन टिकट बुकिंग की जुरत नहीं पड़ती है और दोस्तों अगर आप भस बज़े से लेकर के 12 बज़े के अंदर ही भसम आर्थी की कंफर्ट टिकट मिलेगी जिससे आप दिखा करके मंदर में प्रवेश कर सकेंगे और यहां पर पर देड़ सो परसन को ही टिकट दिया जाता है जो कि एक फॉर्म के पीछे 5 परसन का टिकट ले सकते हैं और दोस्तो लोग अपना रूम में स्टेक कर सकते हैं तो आई होप कि आप सभी को इस वीड़ो में भसमारती से रिलेटेट सारी कंप्री जानकारी मिल गई होगी लेकिन अगर आपकी फिर भी कोई डाउट से तो आप मुझे कॉमेंट करके पूस सकते हैं और अगर यह वीड़ो आप